दिन आपके लिए लाभकारी रहेगा या कष्टकारी, जाने सभी बारह राशियों का हाल। मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए दिन काफी चुनौतीपूर्ण रहेगा। ऑफिस में आपके ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ बढ़ेगा, लेकिन आपकी कार्यकुशलता से आप हर काम को आसानी से और समय से पूरा कर लेंगे। परिवार के साथ शाम के वक्त आप धनतेरस की शॉपिंग करने जाएंगे। त्योहार का मजा लेने में ध्यान रखें कि आपकी जेब पर अधिक बोझ न आए। ऑफिस और घर में आप सभी की उम्मीदों पर खरा उतरेंगे और यश प्राप्त करेंगे। वृष राशि। वृषभ राशि के लोगों को करियर के मामले में बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। आपके विरोधी आपसे आगे निकलने की कोशिश करेंगे। कारोबार में भी लोगों के बीच में आपस में तगड़ा कंपटीशन रहेगा और आपको धीरे-धीरे सफलता मिलेगी। अभी कोई नया काम शुरू करने के लिए समय सही नहीं है। दिन का काम जल्दी खत्म करके शाम को परिवार के साथ समय बिताएंगे तो आपको आनंद प्राप्त होगा और त्योहार की खुशी दोगुनी हो जाएगी। मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोगों के लिए दिन सामान्य रहेगा और सब कुछ आपके मन के अनुसार पूरा होता रहेगा। आपको संतान पक्ष से खुशखबरी मिलेगी। आपका मनोबल बढ़ेगा। भाग्य आपका साथ देगा। आप पर मां लक्ष्मी की कृपा रहेगी और आपके धन में कई गुना वृद्धि होगी। आपको कारोबार में भाग्य का साथ मिलेगा और धन से जुड़ी कई योजनाएं सफल होंगी। आपका समय परिवार के लोगों के साथ अच्छा कटेगा। कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए फायदे का दिन है और आपको शुभ कार्यों में रुचि बढ़ेगी। आपको मन के अनुसार लाभ होगा और आप जो भी फैसला लेंगे वो फायदेमंद होगा। संतान के विवाह में आ रही अड़चनें दूर होंगी। जनसंपर्क बढ़ेगा, लेकिन कोई आपके लिए समस्या खड़ी कर सकता है। आप शाम के वक्त थोड़ा सुकून महसूस करेंगे और परिवार के साथ त्योहार की शॉपिंग करने जाएंगे। सिंह राशि। सिंह राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा और कारोबार से जुड़ी हर योजना सफल होगी। आप करियर में तरक्की करेंगे और धन में वृद्धि होने से आपको खुशी होगी। भाग्य हर काम में साथ देगा। विरोधियों की चाल विफल होगी। सुख सुविधाओं पर खर्च होगा। पुराना विवाद सुलझ जाएगा। नया परिचय दोस्ती में बदल सकता है। आपके लिए धनतेरस का पर्व जीवन में नई खुशियां लेकर आएगा।
कन्या राशि। कन्या राशि के लोगों को लाभ होगा और आप वृद्धजनों की सेवा और धार्मिक कार्यों में धन खर्च करेंगे। आपके विरोधी आपसे परेशान रहेंगे। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। आपका दिन ऑफिस के बाद परिवार के लोगों के साथ खुशी में बीतेगा। आप शाम के वक्त शॉपिंग करने जाएंगे और घर को सजाने के लिए नई नई वस्तुएं खरीद कर घर लाएंगे। आपका मन प्रसन्न रहेगा और आपके सुख में वृद्धि होगी। तुला राशि। तुला राशि के लोगों का दिन करियर और कारोबार में लाभ से भरा होगा। धनतेरस के लिए की गई आपकी पूरी प्लानिंग सफल साबित होगी। हालांकि जो लोग नौकरी करते हैं उनको महीने के आखिर में थोड़ी सी आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। मेहनत अधिक होगी लेकिन आमदनी कम होगी। शत्रु सक्रिय रहेंगे। पारिवारिक क्लेश रहेगा और आप अपने धन का निवेश सही जगह पर करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों का दिन कारोबार में सफलता से भरा होगा। कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी। कोई बड़ा अनुबंध आपके पक्ष में आ सकता है। आपकी बातों का असर होगा। कारोबार में धन से जुड़ी योजनाएं सफल होंगी और आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। आपका दिन धन संबंधी मामलों में आर्थिक लाभ से भरा होगा और धन का निवेश करने के लिए दिन शुभ है। धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए दिन शुभ रहेगा। सरकारी कामों में सफलता मिलेगी। घर में धनधान्य की वृद्धि होगी। जीवन साथी और दोस्तों से धन लाभ होगा। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। आपकी योजनाएं और कार्यक्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी और दिन खुशी में बीतेगा। आप शाम को परिवार के लोगों के साथ मार्केट जाएंगे और शॉपिंग का लुत्फ उठाएंगे। आपके धन में कई गुना वृद्धि होगी। मकर राशि। मकर राशि के लोगों के लिए दिन लाभ से भरा होगा। आपको भूमि जायदाद के मामलों में सफलता मिलेगी। अधिकारियों की कृपा से विवाद सुलझ जाएगा। शाम को सेहत का ध्यान रखें। आप किसी मामले में फालतू खर्च से बचें और अपने ऊपर नियंत्रण रखें। आपके घर में मेहमानों का आगमन होगा और लोग आपके लिए उपहार लेकर आएंगे। आपका मन काफी प्रसन्न होगा।
कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को अचानक धन लाभ हो सकता है। किसी बुजुर्ग महिला का आशीर्वाद मिलेगा। भाई बंधुओं से चल रहा विवाद खत्म होगा। आपका दिन शुभ होगा और धन से जुड़ी कार्य योजनाएं सफल होंगी। आपके धन में वृद्धि होगी और भाग्य का साथ मिलेगा। आपका दिन धन समृद्धि के मामले में लाभ से भरा होगा और कारोबार में मां लक्ष्मी आप पर मेहरबान रहेंगी। मीन राशि। मीन राशि के लोगों को लाभ होगा और आपके लिए आय के नए स्रोत खुलेंगे। आपके विरोधी हारेंगे। आपका भाग्य चमकेगा। व्यापार में निवेश करना फायदेमंद रहेगा। आपको धन लाभ होगा। आपको दीपावली के शुभ अवसर पर नए नए उपहार की प्राप्ति होगी। आपके धन और सम्मान में वृद्धि होगी और कारोबार के मामले में जबरदस्त आर्थिक लाभ होगा और आप तरक्की करेंगे।